हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम Class6 History के chapter number 1 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले। चैप्टर में से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उनको हमने पिक किया है। क्वेश्चंस की फॉर्म रहेगी एमसीक्यू टाइप के, fill the blanks, match the following, very short, short answer and long answer type questions हम कवर करने वाले हैं। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं अपने एमसीक्यूज। सो यहाँ पर आपको कुछ स्टेटमेंट दे रखे हैं, आपको उनके करेक्ट ऑप्शन बताना है। People who gather their food are called. आपसे पूछा जा रहा है कि जो लोग अपना खाना इकट्ठा करके खाते हैं उनको क्या कहा जाता है? हंटर्स, स्किल गैदरर्स, फार्मर या फिर मर्चेंट। तो हमारा आंसर होगा option B, skill gatherers. Number 2, the places where rice was first grown are located in. सबसे पहले राइस कहाँ पर उगाई गई थी? इसका आंसर क्या होगा? North of the Vindhyas, Sulaiman hill, on the bank of the Ganga या फिर गारो हिल्स। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा north of the Vindhyas. Question number 3, the kingdom of Magadh was located. तो आपसे पूछा जा रहा है कि मगध कहाँ पर था? On the bank of the Indus, in the south of Vindhyas, in the area along Ganga's tributaries in the south of Ganga, in the Garo hills region. तो इसका आंसर क्या होगा कि मगध जो था कहाँ था? In the area along Ganga's tributaries in the south of Ganga. Dash was not used in the old books. जो पुरानी बुक्स थी उसमें किस टाइप की लैंग्वेज को यूज में नहीं लिया गया था? प्राकृत, हिंदी, संस्कृत या फिर तमिल। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, हिंदी। क्योंकि पहले जो लैंग्वेज काम में ली जाती थी वो क्या थी? Prakrit, Sanskrit and Tamil. Fill in the blanks. Man and women moved in search of dash and to escape from. बच्चों देखिए, केवल मेरे पढ़ने से कुछ नहीं होगा, मैं तो आपको आंसर बता दूंगी और थोड़ी देर में वीडियो खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर आपने इनको प्रैक्टिस नहीं किया, इनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश नहीं की, तो फिर हमारा पर्पस सॉल्व नहीं होगा, क्योंकि हमारा पर्पस है कि आप अच्छे से एग्जाम में परफॉर्म कर पाओ, अच्छे से आपको चीज़ें समझ में आ जाए ताकि जो एग्जाम में क्वेश्चन आए उनको आप इजीली कर सको। तो मेरे साथ साथ आप भी इन क्वेश्चन को पढ़िए, उनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिए और फिर उसका आंसर दीजिए। तो सबसे पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि man and women moved in search of dash and to escape from. तो आपका आंसर क्या होगा कि जो आदमी औरत थे वो किसकी तलाश में घूमते थे? लाइवलीहुड, कि उनको जो खाना खाना था, जो उनके जीवन यापन के लिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी उसकी तलाश में घूमते थे। और किससे बच के जाते थे वो? तो नेचुरल डिजास्टर से बचने के लिए वो एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे। The name India was given by the Iranians and the क्या होगा? Greeks. The bark of the birch tree was use to prepare, किसके लिए काम में ली जाती थी? Manuscripts. Inscription were written on hard surfaces like stone या फिर metal. Travelling from one place to another led to, तो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने से क्या बेनिफिट हुआ? शेयरिंग ऑफ आइडियाज़, जो आइडियाज़ थे वो शेयर होने लगे।
सो, यहाँ पर हम मैच द फॉलोइंग करने वाले हैं। एक तरफ आपको लोकेशन का नाम दे रखा है और दूसरी तरफ इन्फॉर्मेशन दे रखी है। आपको मैच करना है कि किस लोकेशन का क्या करेक्ट इन्फॉर्मेशन है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नर्मदा वैली की, तो इसका आंसर क्या होगा? हंटिंग एंड गैदरिंग। तो सबसे पहले हंटिंग गैदरिंग के एविडेंस हमको कहाँ मिले थे? नर्मदा वैली में। मगध का क्या होगा? The first kingdom. Garo hills में क्या होगा? The early agriculture. Indus and its tributaries, तो the first cities. Ganga valley में हमको क्या मिला था? Cities about 2500 year ago के एविडेंस मिले थे। सुलेमान हिल हमको क्या मिला था? Place where wheat and barley was grown first. तो सुलेमान हिल एक ऐसी जगह है जहाँ पर सबसे पहले हमको क्या के एविडेंस मिले थे? वीट एंड बार्ले के। Very short answer type question. बच्चों ये क्वेश्चन आपका केवल एक नंबर का होता है और आपको इसका आंसर केवल एक लाइन में देना होता है। तो सबसे पहले आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, where are the Sulaiman and Kirthar hills located. तो आपसे पूछा जा रहा है कि सुलेमान और किरथर हिल कहाँ पर है, तो इसका आंसर क्या होगा? The Sulaiman and Kirthar hills are located in the Pakistan. Number two, what are tributaries. जब मैंने आपको चैप्टर को एक्सप्लेन किया था तो बहुत डिटेल से समझाया था कि ट्रिब्यूटरीज किसे कहते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? Tributaries are smaller rivers that flow into a big river. मतलब क्या हुआ कि ट्रिब्यूटरीज ऐसी छोटी छोटी रिवर्स होती हैं जो बाद में जाके एक बड़ी रिवर के अंदर मिल जाती हैं। Number three, name the tributary of the river Ganga. तो गंगा नदी की ट्रिब्यूटरी इसमें आपके डिस्कस किया गया है चैप्टर में, तो उसका नाम क्या है? Son river. Number four, what was the job of religious teacher. आपसे पूछा जा रहा है कि पुराने टाइम में रिलीजियस टीचर्स का क्या काम था, तो आंसर होगा इसका religious teacher moved from one place to another to offer instruction and advice to the people who met on the way. तो इनका क्या काम था? वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे, तो रास्ते में जो उनको लोग मिलते थे उनको रिलीजन के बारे में इंस्ट्रक्शन देना, एडवाइस देने का काम कौन करता था? Religious teachers. Number five, what is meant by the manuscript. Manuscript का मतलब क्या होता है? तो इसका आंसर होगा a manuscript is an document और book that is written by hand. तो हमने इसको एक्सप्लेन करते हुए समझा था कि मेन्यू का मतलब होता है हैंड और स्क्रिप्ट का मतलब होता है कि जब हम किसी भी चीज़ को अगर हाथ से लिखते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है manuscript. Number six, what are inscription. Inscription का मतलब क्या होता है? Inscriptions are writing on relatively hard surfaces like stone और मेटल। जब हम स्टोन या फिर मेटल पे कोई चीज़ लिखते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? इंस्क्रिप्शन। और इंस्क्रिप्शन में और मैन्यूस्क्रिप्ट में क्या डिफरेंस है कि मैन्यूस्क्रिप्ट को तो क्या है हाथ से लिखा जाता है, लेकिन इंस्क्रिप्शन को क्या है कि दीवार पे या फिर मेटल के ऊपर खोद के लिखा जाता है। Number seven, why do archaeologist look for bones of animal, birds and fish. जो आर्कियोलॉजिस्ट थे वो जानवरों के, बर्ड्स के, फिश के हड्डियों को देख के क्या पता लगाते थे? तो इसका आंसर होगा they do so in order to find out what people ate in the past. उनकी बोन्स को चेक करके देखते थे कि पुराने टाइम में लोग क्या खाते थे।
Number eight, what does the letter C E and B C stand for? तो आपसे यहाँ पे फुल फॉर्म पूछा जा रहा है कि सी ई का फुल फॉर्म क्या होता है और बी सी ई का फुल फॉर्म क्या होता है। इसका आंसर होगा the letter C E stand for common era and B C E stand for before common era. अगर आपको याद हो तो हमने डिस्कस किया था कि जब जीसस क्राइस्ट का बर्थ हुआ था तो इनके बर्थ के बाद वाले टाइम को तो क्या कहा जाता है, सी ई मतलब कॉमन एरा, और उनके बर्थ से पहले वाले टाइम पीरियड को क्या कहा जाता है, बी सी ई मतलब बिफोर कॉमन एरा। सो यहाँ पर हमको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस करने। सबसे पहला क्वेश्चन है, make a list of all the object that archaeologist may find, which of this could be made of stone. Archaeologist कौन होते हैं? जो ज़मीन खोद के पुरानी चीज़ों को निकालते हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ऐसे लिस्ट बनाइए जो कि सामान आर्कियोलॉजिस्ट को खुदाई में मिल सकता है और उनमें से, उन सामान में से पत्थर के कौन से बने हुए हैं। तो आंसर करते हैं, the following object were found by archaeologist. कौन कौन से आइटम्स हैं? Coins, bones, ornaments, manuscript, inscription, remains of building, tools, pot, plant remains, weapon etcetera. तो इतनी सारी चीज़ें तो हमको मिल सकती हैं, लेकिन आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से पत्थर की कौन सी बनी हुई हैं। तो आंसर होगा the ones that could be made of stone are inscription, remains of building, object like tools, weapon etcetera. तो आपको समझ में आया इस क्वेश्चन का मतलब? पहले तो हमसे पूछा गया कि भाई कौन-कौन सी चीज़ें मिल सकती हैं, उसके बाद में हमसे पूछा गया कि जो चीज़ें मिली हैं उनमें पत्थर की कौन सी बनी है। Number two, who are archaeologist and what do they do. इसको हमने अभी डिस्कस किया है कि आर्कियोलॉजिस्ट कौन है और वो क्या करते हैं। तो इसका आंसर होगा archaeologist are persons who study the objects of the past. They study the remains of the building made of stone and brick, paintings and sculpture. They also explore and dig the earth in order to find out tool, weapon, pot, pans, ornament and coin. तो आर्कियोलॉजिस्ट उन लोगों को कहा जाता है जो पुरानी चीज़ों के बारे में स्टडी करते हैं। वो क्या स्टडी करते हैं? Building made of stone and brick, paintings को और स्कल्पचर को। कभी-कभी तो वो क्या करते हैं, पुरानी चीज़ों को खोद के निकालते हैं, जैसे कि tools, weapon, pot, pen, ornament and coin, और उससे फिर वो पता करते हैं कि वो चीज़ें कितने सालों पुरानी थी। Number three, why do think ordinary man and women did not generally keep record of what they did. जिस तरीके से राजा महाराजा कुछ भी करते थे, कोई लड़ाई लड़के आते थे तो वो उसको हर चीज़ को लिख के रखते थे, लेकिन जो नॉर्मल लोग थे वो उसको नहीं लिखते थे। जैसे कि फार्मर्स हैं, कारपेंटर हैं, मर्चेंट्स हैं, वो उनको लिख के नहीं रखते थे। तो आपसे पूछा जा रहा है कि इसके पीछे रीज़न क्या है। तो आंसर क्या होगा, they did not know the art of writing in the beginning, क्योंकि स्टार्टिंग में उनको लिखना ही नहीं आता था। सेकंड क्या है, they were not having interest in such work, उनको इंटरेस्ट नहीं था। और तीसरा रीज़न क्या है, they did not know the importance of keeping record of the event, उनको इंपॉर्टेंस नहीं पता थी कि लिखने से क्या बेनिफिट होगा।
राजा महाराजा की लिखी चीज़ें हम आज पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर नॉर्मल लोग वो लिखते तो हमको उनके लाइफ के बारे में पता होता कि उनकी लाइफ कैसी है, लेकिन उन्होंने किसी भी टाइप के रिकॉर्ड को नहीं लिखा, इसलिए हम उनकी लाइफ के बारे में आज नहीं जानते हैं कि पुराने टाइम में नॉर्मल लोगों की लाइफ कैसी थी। Number four, describe at least two ways in which you think the lives of king would have been different from those of farmer. तो आपसे पूछा जा रहा है कि आप कंपेयर करके बताइए कि जो राजा की लाइफ थी और फार्मर की लाइफ थी वो किस तरीके से डिफरेंट थी। आंसर क्या होगा? The kings used to live in palaces और big houses, the farmer used to live in huts और इन वेरी स्मॉल हाउसेज। तो सबसे पहला डिफरेंस क्या हो गया कि राजा जो थे वो महलों में रहते थे, बड़े-बड़े घरों में रहते थे, लेकिन फार्मर्स छोटी सी झोपड़ी में या फिर छोटे-छोटे घरों में रहते थे। नेक्स्ट क्या है? The kings were depend for their food on farmer, farmer use to produce food for themselves and other person also. तो क्या हुआ कि जो राजा महाराजा थे वो अपने खाने के लिए फार्मर्स पे डिपेंड थे, लेकिन फार्मर अपना खाना खुद प्रोड्यूस करके खाते थे। सो, यहाँ पर हम बात करते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन की, जो कि एक क्वेश्चन पाँच नंबर का होगा। क्वेश्चन पूछा जा रहा है व्हाई डिड पीपल ट्रैवल, पुराने टाइम में लोग क्यों ट्रैवल करते थे, रीजन पूछे जा रहे हैं। तो आंसर क्या है? Man and women moved in search of livelihood and also to escape from natural disasters like flood और ड्राउट। हमने पहले भी बात की थी कि वो लाइवलीहुड की सर्च में घूमते हैं, और लाइवलीहुड का मतलब क्या होता है कि इंसान के जीवन जीने के लिए जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, for example food, water, shelter, clothing, इन सब के सर्च में वो एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे। और दूसरी बात क्या है कि जो नेचुरल डिजास्टर्स थे जैसे कि फ्लड है, ड्राउट है, इनसे बचने के लिए भी वो एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे। नेक्स्ट क्या है? Sometime man marched in armies conquering other land. कभी-कभी क्या था कि जो राजा महाराजा थे वो युद्ध लड़ने जाते थे तो उनके साथ में भी लोग एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे। Merchants travel with caravan और ship carrying valuable good from place to place. जो मर्चेंट्स थे वो अपना सामान बेचने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Religious teachers travel walk from village to village, town to town, stopping to offer instruction and advice on the way. तो हमने अभी बात कर ली थी कि रिलीजियस टीचर उपदेश देने के लिए एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे। लास्ट पॉइंट है, some people perhaps travel driven by the spirit of adventure, wanting to discover new and exciting places. कुछ लोगों को नई नई जगह खोजने में मजा आता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे वास्को डी गामा ने इंडिया की खोज की थी, कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी, तो इस तरीके से लोगों को नई नई जगह खोजने में मज़ा आता है। तो यहाँ पर हमने बात की कि पुराने टाइम में लोग एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल क्यों करते थे। बच्चों आई होप आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड हो चुके हैं और आपका चैप्टर का भी अच्छे से रिवीजन हो चुका है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ में। Till then take care and have a good day.